नमस्कार, स्वाधत है आप सभी का हमारे इस खाथ और स्पेशल प्रोग्राम में आप देख रहे हैं नेशन मेरा और आपके साथ मैं हूँ उसकान अगरवाल आज के स्पेशल प्रोग्राम का विशा है कि बजार में इन्वेस्ट करने का क्या सही समय है यह सवाल हम सब के जहन में कभी ना कभी तो जरूर आता है कि शेर बजार में निवेश करने का सबसे उप्युक्त समय क्या है पर शेर बजार की एक कहावत है Nobody can never tame the bull माने यह कोई भी नहीं बता सकता कि कब निवेश करना चाहिए शुरुआर करते हैं भारतिय शेर बजार के इतिहास से दलाल स्ट्रीट यानि भारतिय शेर बजार के शुरुआर 1986 में हुई थी और तब से लेकर आज तक कई स्वर्णिन दौर और अबसराय है 2006 में पहली बार सेंसेक्स ने 10,000 पॉइंट का आख राच हुआ और देखते ही देखते 2007 में या 20,000 पॉइंट पर पहुँच गया लेकिन 2008 की वैश्विक मंदी के चलते सेंसेक्स करीब 61 प्रतीशत गिर गया था इस मंदी के चलते जाद तर निवेशकों ने बजार को अलविदा कह दिया और नए निवेशक बहुत सीमित हो गए लेकिन बात करें 2010 की तो जैसे ही दुनिया मंदी से उबरी सेंसेक्स वापस अपने पुराने स्तर पर पहुँच गया 2017 तक समलता समलता सेंसेक्स 30,000 पॉइंट पर पहुँचा इसके बाद शुरू हुआ भारती शेर बजार का स्वर्णिंग बॉल और नित नइक की पिमान तोड़ता हुआ सेंसेक्स सितंबर 2024 में 85,000 पॉइंट को चुगया है तब से लेकर आज तक बजार ने निवेश की कई मौके दिये और जिसने धैरे और समझदारी दिखाई उनसे भर-भर कर मुनाफ़ा भी कमाया बजार के रुप को लेकर कोई भी भवश्यवाणी करना बेहत मुश्कल है लेकिन सबसे अच्छी बात है रही है कि विदेशी निवेशकों के साथ-साथ घरेलों निवेशकों ने भी बदलते भारत पर भरोस अजटाया भारती आर्थी विवस्ता में व्यापक आर्थिक बदलाव, स्थिर सरकार, भारती कम्पनियों का परफॉर्मेंस, सरकारिन नीतियों और RBI की पेनी नजर और सेबी की पकड़ इन सब ने मिलकर भारत में निवेशकों लेकर एक सकरात्मत महौल बनाया, जिसमें बजार मजबूत हुआ हाली के दिनों में गिरते चड़ते बजार से विदेशी निवेशकों की बिकवाली के कारण बजार कमजोर हुआ लेकिन घरेलों निवेशकों ने लगादार निवेश जारी रखा इसलिए कहा जाता है कि शेर बजार में निवेश का कोई समय सही या गलत नहीं होता सिर्फ आपको आपने विश्वास और भेर रखना है और बजार के प्रती विश्वास रखते हुए निवेश शुरू करना है सिर्फ निवेश करने का एक मूल मंत्र याद रखना है कि अपनी सारी जम्म पुझी किसी एक शेर या एक सेक्टर में निवेश ना करें बलकि अपनी पूंजी को विभाजित कर अलग-अलग सेक्टर्स में निवेश करें यदि एक सेक्टर से रिटर्न अच्छा ना मिले तो बाखी सेक्टर्स में बैलन्स हो जाए और गिरावट की समय अपनी पूंजी निकालने की कोशिश ना करें आशा करते हैं इस प्रोग्राम से आपने सीखा होगा कि बजार में कब निवेश करना है और कब नहीं मिलते हैं अगले प्रोग्राम में तब तक के लिए देखते रहे पढ़ते रहे और सुनते रहे निशन में रख